अभ्यास पंद्र डिक्टेशन स्टार्ट होगा पांच सिकेंड बाद स्टार्ट अध्याच जी किसी भी देश की बिदेश नीती अपने में कोई स्वतांत्र नीती नहीं होती है वरन वह किसी देश की आंतरिक नीती को अस्पास्ट करती है उदाहरन के लिए हम अमरिका को ले सकते हैं उसने अपने यहां अधिक अन पैदा किया और जब उसके पास अनाज फालतु बच गया तब वह अपने बकाया अनाज की बिक्री के लिए ऐसे देशों की तलास करने लगा जो उधार पर माल ले सकते हों किन्तु हमारी आंतरिक नीती ने यह तै किया कि खर्चीले धंग से सरकार चलाएंगे और स्वदेशी मुद्रा की कोई रासी हमारे पास नहीं बचेगी हमने कर भी लगा दिये और मुद्रा प्रसार भी कर दिया कुछ संकट पढ़ने के बाद इस बात की अवसकता को नहीं समझा कि उस पैसे का कहीं अन्यत्र उपयोग कर सके पैराग्राप्चिन स्रीमन मुझे माननिय प्रधान मंत्री जी के इस कथन पर दुख होता है कि दुनिया के अमीर और गरीब देशों का अंतर लगातार बढ़ता जा रहा है मैं उनसे यह पुछना चाहती हूँ कि भारत की विदेश नीती ने उस अंतर को घटाने की क्या कोशिस की है क्या भारत सरकार ने कभी दुनिया की पंचायत में यह कहने की हिम्मत की है की बालिग मताधिकार के अधार पर इवेन्नों का चुनाव होकर एक संसद बनाई जाए और क्या आप में यह देखने की हिम्मत है की फोज के हिसाब से कर लगा कर एक विकास का खाता खोल दिया जाए जो देश बिक्सित हैं उनके मजदूरों का एक घंटा हमारे देश के मजदूरों के सव घंटों के बराबर माना जाता है क्योंकि उनके पास साधन है इसलिए यह अंतर और भी बढ़ता चला जा रहा है किसी देश के अंदर आंतरिक नीती में अमीरी और गरीबी का अंतर बढ़ता चला जा रहा हो और वह दुनिया के देशों में विद्यमान अमीरी और गरीबी के इस अभिसाप को समाप्त करेगा यह समझ में आने वाली बात नहीं है अब मैं आपका ध्यान एक और बात की और दिलाना चाहती हूं पूर्वी जर्मानी को मान्यता देते हमें परिसानी होती है इसलिए कि सायद पस्टमी जर्मानी को बुरा लगे लेकिन पस्टमी जर्मानी ने तो अपनी रच्छा का भार दूसरों पर छोड़ दिया है उसने अपनी पूरी सक्ति इस बात पर लगा दी है कि अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए आपने जो समय दिया उसके लिए मैं अभार प्रदर्शन करता हूं और आपका धन्यबाद करता हूं